हमें कितनी ज्यादा संघर्ष करना पड़ता है यहाँ पर, उनको क्या पता। ये बात जो है भैया जी से गुप्ता जी करता रहता है तो भैया जी उसे समझाते हैं। गुम्बद पर सोने की चोटी बना रहे हैं, इतना बड़ा जो है ये काम है, तो मैं ऐसे ही पास कर दूं, सूखे ही सूखे, ये कैसे हो सकता है। इस तरह अपने लालच को जो है गुप्ता जी के सामने चोपड़ा रखता है। जब तक ताजमहल नहीं बनता तब तक मैं मर भी नहीं सकता, इस तरह से शाहजहां जो है गुप्ता जी से कहते हैं। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे IV SEM के B.BA की जितने भी विद्यार्थी हैं, फिर से मेरी कक्षा में आपका स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, जो इस Semester आपके लिए जो TAJ MAHAL KA TENDER है, इसके बारे में पहले भी मैंने आपको जानकारी दे चुकी हूँ इस नाटक के बारे में, और आगे इस नाटक में क्या होगा इस सेशन में हम देखेंगे। पिछली कक्षा में हमने देखा था किस तरह से 70 जो मुहाकमे यहाँ पर आते हैं और 70 जो डिपार्टमेंट्स है आकर क्या है सब लोग अपने लिए रिश्वत के लिए ही आते हैं और गुप्ता जी से बात करते हुए क्या है बहुत सारे पैसे उनसे लेकर चले जाते हैं। इस तरह से पोल्यूशन जो डिपार्टमेंट है वहां से भी क्या है शुक्ला आता है और क्या है वहां पर क्या है किस तरह से पोल्यूशन, यहाँ पर चार चुमनियां ताजमहल की, तो इससे निकलने वाला इतनी गंदगी कहाँ पर जाएगा, ये सारी बातें करता है। तो गुप्ता जी भी उसका जवाब देते हैं कि ये तो क्या है मीनारे हैं, यानी इस ताजमहल के मीनारे, और ये कोई कारखाना नहीं है। फिर वो कहता है कि हाँ इतना बड़ा प्रोजेक्ट है तो मुझे भी कुछ मिलना चाहिए। तो यहाँ पर गुप्ता जी भी क्या है उसे कुछ देकर वहां से उस टेंडर को पास कराने की कोशिश करते हैं। और इस तरह से क्या है 70 जो क्या है डिपार्टमेंट जो है एक एक करके आते हैं और नेता एक, नेता दो, इस तरह से बहुत सारे जो कि इंस्पेक्टर भी हो, सब लोग आते हैं सिर्फ अपने स्वार्थ को जो है वहां पर बताते हुए क्या है वहां से पैसे हड़प कर चले जाते हैं। तो आगे अब क्या होगा इस नाटक में हम देखेंगे। शाहजहां रिटायरमेंट, आपका रिटायरमेंट पास आ रहा है। गुप्ता जी हाँ हुजूर, बस कोई एक साल से कम ही रहता है। तो यहाँ पर शर्मा क्या है अपने स्वार्थ को बताकर जब चला जाता है तो यहाँ पर गुप्ता जी जो है क्या है वहीं पर रहते हैं। तभी शाहजहां वहां पर आते हैं। शाहजहां को देखकर गुप्ता जी कहते हैं कि हुजूर आप आ गए, मैं आपसे मिलने के लिए आने वाला ही था, आप ही यहाँ पर आ गए। क्या है इस तरह से अभी दोनों में बातें होती है। तो बातों में ही क्या है गुप्ता जी कहते हैं कि मेरा रिटायरमेंट जो है बहुत करीब है, सिर्फ एक ही साल रहा होगा, इसके बाद मेरा रिटायर्ड हो जाएगा। इस बात को जो है शाहजहां से गुप्ता जी करते हैं। फिर शाहजहां अच्छा पर आप रिटायर्ड हो गए तो सारा काम ही ठप हो जाएगा, ऐसा करिए एक्सटेंशन के लिए अर्जी दे दीजिए। तो यहाँ पर शाहजहां जो है गुप्ता जी से कहते हैं कि क्या है, अगर आपका रिटायरमेंट हो गया तो सारा काम जो है ऐसे ही ठप हो जाएगा, इसीलिए आप जो है एक्सटेंशन के लिए, आप जो है एक्सटेंशन के लिए केस तैयार करके मेरे पास भेज दीजिए। फिर कहते हैं कि मैं अप्रूव करूंगा, मैं अप्रूव करूंगा अगर आप ताजमहल का जो काम कर रहे हैं, अगर आप रिटायर्ड हो गए तो ये सारा काम धरा का धरा रह जाएगा, इसीलिए जो है आप एक्सटेंशन के लिए जो है एक केस डाल दीजिएगा, मैं उस पर क्या है अप्रूव करूंगा, इस तरह से कहते हैं। फिर शाहजहां पर अब जल्दी करिए, दस साल होने को आ रहे हैं। फिर बताते हैं कि ताजमहल का जो काम मैंने आपको सौंपा था, अभी टेंडर निकल के निकला ही नहीं है, दस साल बीत गए हैं, जल्दी से इस काम को निपटाइए, ताजमहल को बनवाइए। ये बात भी जो है शाहजहां गुप्ता जी से करते हैं। फिर शाहजहां के प्रस्थान के साथ ही अंधकार होता है। फिर प्रवेश होने पर गुप्ता जी एवं भैया जी का प्रवेश, तभी शाहजहां का प्रस्थान होता है तो साथ ही अंधकार होता है। फिर यहाँ से शाहजहां का प्रस्थान होता है, वहां पर क्या है भैया जी और सुधीर यहाँ पर आते हैं गुप्ता जी से मिलने के लिए। भैया जी, अरे आप क्यों गुस्सा करते हैं, बादशाह सलामत तो बादशाह ठहरे, नहीं समझते कि सरकारी काम कैसे होता है, आप अपना मूड क्यों खराब करते हैं। तो यहाँ पर भैया जी जो है, जो यहाँ पर आया था, वो कहते हैं कि आप इतना अपना मूड क्यों खराब करते हैं, बादशाह सलामत शाहजहां जो है वो बादशाह है, उनको क्या पता कि सरकारी कामों में कितना विलंब होता है और कितनी दिक्कतें आती हैं, तो इस पर क्या है आप क्यों गुस्सा कर रहे हैं, क्यों आप मूड खराब करते हैं। इस तरह से भैया जी जो है गुप्ता जी को समझाते हैं, क्योंकि गुप्ता जी क्या है यहाँ पर बताते हैं कि इनको अपने ताजमहल की पड़ी है, हमें कितने ज्यादा संघर्ष करना पड़ता है यहाँ पर, उनको क्या पता। ये बात जो है भैया जी से गुप्ता जी करता रहता है, तो भैया जी उसे समझाते हैं। फिर गुप्ता जी, अरे भैया जी मैं तो कहता हूँ कि सनकी हो गया है, बूढ़ा जग सवार हो गई है, उसे जब देखा ताजमहल ताजमहल के रट लगाए रहता है, यहाँ मैं एक्सटेंशन को लेकर परेशान हूँ और उसे ताजमहल की पड़ी है, अब कल ही की लीजिए, मैं खुद ही एक्सटेंशन की फाइल लेकर गया तो छूटते ही बोला कि ताजमहल का टेंडर कब निकलेगा। ऐसा गुस्सा आया कि मन करा पटक दूं फाइल उसके सर पर कि ये रहा ताजमहल का टेंडर, चाटो इसे। तो यहाँ पर गुप्ता जी फिर क्रोधित होकर बताते हैं कि ये तो बूढ़ा जो है सनकी हो गया, यानी पागल हो गया है, जब देखो तब सिर्फ ताजमहल का टेंडर निकला, ताजमहल ताजमहल ही कहता रहता है, इतना बूढ़ा सनकी हो गया है। यानी यहाँ पर गुप्ता जी जो है शाहजहां को कहें कुछ अनाप शनाप कहते हुए कहते हैं कि वो तो दीवाना हो गया है, पागल हो गया है, जब देखो तब ताजमहल ताजमहल कहता है। और मेरा तो यहाँ पर क्या है रिटायरमेंट होने वाला है, तो एक्सटेंशन के लिए जो मैं फाइल लेकर गया तो वहां पर वो कहने लगे कि ताजमहल का टेंडर अभी नहीं निकला, तो ताजमहल का ही बात कर रहा था। तो मुझे इतना क्रोध आया कि ऐसे मेरा मन चाहा कि उनके सामने सारी फाइल जो है पटक दूं और कह दूं कि ये रहा ताजमहल का टेंडर, लो इसे चाटो। इस तरह का मन जो है मेरा कहा, ये अपने मन का गुब्बार जो है भैया जी के सामने निकालता है, क्योंकि शाहजहां पर इनको गुप्ता जी को बहुत ज्यादा क्रोध आ गया था। सुधीर, वही तो मैं कह रहा हूँ सर, अब आप ही देखिए सर, मैं इतने सालों से आपका पीए, कभी मैंने किसी से कुछ मांगा, जो कुछ मिला ईमानदारी से वो चुपचाप रख लिया है ना सर, और वो कोई ना काम धाम एक दुंगी मारने का आधा परसेंट है। हे भगवान, क्या जमाना आ गया है। यहाँ पर फिर जो है भैया जी का प्रस्थान होता है, तो यहाँ पर सुधीर आता है, फिर कहता है कि सुधीर, मैं आज चोपड़ा जो है उसके पीए से मिला और एक्सटीमेट के बारे में पूछा तो वो कहने लगा कि ऑब्जेक्शन जो है बहुत सारे हैं। तो देखा तो एक बहुत सारे ऑब्जेक्शन थे, बहुत सारे ऑब्जेक्शन वहां पर थे। तो क्या है वो ऑब्जेक्शन को लिखने में क्या है यहाँ पर गुप्ता जी कहते हैं कि तीन चार साल तो लग जाएंगे, तो बहुत देरी हो जाएगी। फिर वो कहने लगा कि पांच परसेंट चोपड़ा का और आधा परसेंट मेरा, अगर मंजूरी हो तो क्या है ये जो है इसे पास करेंगे, नहीं तो ऑब्जेक्शन लिख कर लाओ। तो इस तरह से वहां पर क्या है सुधीर जो है गुप्ता जी से कहता है कि आज तो ईमानदारी का जमाना ही नहीं रहा। फिर यहाँ पर वही तो मैं कह रहा हूँ कि सर अब आप ही देखिए सर, मैं इतने सालों से आपका पीए, कभी मैंने किसी से कुछ मांगा, जो कुछ मिला ईमानदारी से वो चुपचाप रख लिया, हाँ ना सर। और वो कोई ना काम धाम एक दुंगी मारने का आधा परसेंट, हे भगवान क्या जमाना आ गया। फिर सुधीर गुप्ता जी से कहता है कि मैं इतने सालों से आपका पीए हूँ, कभी मैंने आपसे कुछ नहीं मांगा, जो भी आपने दिया उसे मैंने ले लिया।
देखो इससे कोई काम ना काज है। चोपड़ा जो है उसके पीए को सिर्फ एक डुंगी मारने के लिए वो आधा परसेंट पूछ रहा है। हे भगवान, क्या जमाना आ गया है, इस तरह से जो है यहाँ पर वो कहता है। गुप्ता जी, अरे कैसे मान जाऊं, कैसे बन जाएगा इतना? भैया जी, अरे साहब जमुना जी में इतनी रेत है कि सीमेंट में कितनी पड़ी क्या पता चलता है, मैं सब एडजस्ट कर लूंगा, आप बस हाँ कह दे, काम तो आगे बढ़े, मैं सब देख लूंगा। तो यहाँ पर जो है आधा परसेंट पीए का और पांच परसेंट जो है चोपड़ा को देना पड़ेगा। तो इस बात से वो कहते हैं कि हाँ ये तो इतना हो जाएगा, कैसे होगा? तब जो है भैया जी जो वहां पर रहते हैं वो कहते हैं कि हाँ जमुना नदी में जो इतनी रेत है वो सीमेंट में मिला देंगे, क्या है आप सिर्फ हाँ कह दीजिए, मैं सारा एडजस्टमेंट कर लूंगा। इस तरह से काम तो क्या है आगे बढ़े, ये बात जो है फिर से वहां पर मिलावट की जो बात है वो यहाँ पर क्या है करता है भैया जी गुप्ता जी से। चोपड़ा, बताइए संगमरमर की बिल्डिंग बनाएंगे, सादी ईंटों की क्यों नहीं बना सकते? इतना बड़ा गुम्बद, उसके ऊपर सोने की चोटी क्यों? क्या है फुजूल खर्ची वाला प्लान है और आप सोचते हैं मैं यूं ही पास कर दूं, खाली हाथ सूखे ही सूखे। तो यहाँ पर चोपड़ा जो है गुप्ता जी से मिलने आता है और फिर इन दोनों में बातें होती हैं। फिर जो है बताइए संगे मरमर की जो है ये बिल्डिंग बनाएंगे, सादी ईंटों की क्यों नहीं बना सकते? इतना बड़ा गुम्बद बन रहा है, इतना बड़ा गुम्बद बन रहा है तो उसके ऊपर सोने की चोटी क्यों? फुजूल खर्ची क्यों, बेकार से इतना सारा खर्च कर रहे हैं, इतना बड़ा प्लान है, संगे मरमर डाल रहे हैं, सोने की चोटी बना रहे हैं, वो गुम्बद पर सोने की चोटी बना रहे हैं, इतना बड़ा जो है ये काम है, तो मैं ऐसे ही पास कर दूं, सूखे ही सूखे, ये कैसे हो सकता है? इस तरह अपने लालच को जो है गुप्ता जी के सामने चोपड़ा रखता है। तो सुधीर, तो सर उन ऑब्जेक्शन की फाइलों के ढेर का क्या करें? गुप्ता जी, आग लगा दो या बेच आओ कबाड़ी को, या फिर ऐसे करो भेज दो दारा शिकोह के ऑफिस में, करने को कुछ मिलेगा उसको, सारा दिन ऑफिस में फालतू बैठा क्रॉसवर्ड पजल करता रहता है। तो यहाँ पर जो है चोपड़ा पहले ही अपनी सारी जो है लालच को यहाँ पर बता दिया था कि पांच परसेंट उसका और आधा परसेंट उसके पीए का, जो पीए ने बताया था। इस बात को अगर मंजूरी हो तो ये काम जो है ऑब्जेक्शन का दूर हो जाएगा, वो मैं कर लूंगा, इस तरह से चोपड़ा कहता है। क्या है यहाँ पर गुप्ता जी उस बात को मान लेते हैं और चोपड़ा का वहां से प्रस्थान होता है।
फिर जो है यहाँ पर सुधीर, तो सर उन ऑब्जेक्शन की फाइलों के ढेर का क्या करें, जो ऑब्जेक्शन के फाइल है उसके ढेर का क्या करें, इस तरह का प्रश्न जो है सुधीर जो है गुप्ता जी से करता है। तो गुप्ता जी, आग लगा दो या बेच आओ कबाड़ी को, या फिर ऐसा करो भेज दो दारा शिकोह के ऑफिस में। सर ऑब्जेक्शन की जो फाइल है उसे आग लगा दो या तो दारा शिकोह के क्या है ऑफिस भेज दो, क्योंकि वो तो क्या है दिन ऐसे ही क्या है बैठा रहता है, कुछ तो उसे काम मिले। और वो ये भी कहते हैं कि वो फालतू बैठा क्रॉसवर्ड जो है पजल करता रहता है, उसके क्या है ऑफिस भेज दो, उसे ये काम तो मिल जाएगा। इस तरह से सुधीर से गुप्ता जी कहते हैं। गुप्ता जी यानी हुजूर वो कहते हैं कि पिछले दस सालों से रह रहे हैं वहां, अब उन्हीं का अधिकार है उस जमीन पर। शाहजहां और कोर्ट उनकी बात मान भी जाता है। गुप्ता जी, जी हुजूर। तो यहाँ पर जो दस सालों से जिनकी झोपड़ी वाले थे वे उन्होंने कोर्ट में क्या है केस फाइल कर दिया था, वो क्या है केस बना हुआ था, कोर्ट ने स्टे ऑर्डर दिया था। तो यहाँ पर शाहजहां से गुप्ता जी कहते हैं कि यानी हुजूर वो कहते हैं कि पिछले दस सालों से रह रहे हैं वहां, अब उन्हीं का अधिकार है उस जमीन पर। ये बात जो है कह रहे हैं जहां पर झुग्गी झोपड़ी वाले रहते थे जमुना के किनारे। तो ये बात जब शाहजहां को कहते हैं तो और कोर्ट उनकी बात मान भी जाता है, क्या कोर्ट उनकी बात को मान लेता है, इस बात को पूछते हैं। तो यहाँ पर गुप्ता जी कहते हैं कि जी हुजूर, कोर्ट उनकी बात पर मंजूर यानी उस उन बात को मान लेता है, इस तरह वो कहते हैं। फिर शाहजहां यानी कि कल कोई कहेगा कि मैं पिछले दस सालों से चोरी कर रहा हूं, इसीलिए चोरी करना अब मेरा हक हो गया है, और कोर्ट उसकी बात भी मान लेगा, क्यों, क्या यही है कानून? यहाँ पर शाहजहां को थोड़ा सा क्रोध आ जाता है और वो कहते हैं कि अगर कोई कह दे कि दस सालों से मैं चोरी कर रहा हूं और क्या ये मेरा पेशा है, तो क्या ये कानून इसको मान लेगा, ये यही है ये क्या कानून? इस तरह की प्रश्न जो है गुप्ता जी से शाहजहां करते हैं। तो गुप्ता जी, मैं कहा नहीं सकता सर, कानूनी दाव पेच जरा कम समझता हूँ, मुझे कानूनी दाव पेच जरा मुझे कम ही समझ में आता है, ये मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता। इस तरह से जो है गुप्ता जी शाहजहां से कहते हैं। गुप्ता जी, उसके लिए भी मैंने सोच लिया है। ऐसा करते हैं, ताजमहल को एक टूरिस्ट स्पॉट की तरह से प्रोजेक्ट करते हैं। फिर वो शाहजहां को समझाते हैं कि अगर क्या है कोई केस यहाँ पर पड़ गया और क्या है जुडिशरी में क्या है झगड़ा करना बहुत ज्यादा ही एक बात को बिगाड़ने वाली बात हो जाएगी, इसीलिए हम क्या है सब्र से ही काम करेंगे और जो है कॉरपोरेशन को हम यहाँ पर वो बताते हैं कि यहाँ पर सलाह देते हैं कि गुप्ता जी कॉरपोरेशन को जो है वो पब्लिक कंपनी बना देते हैं और इसके शेयर्स को जो है बिकवाएंगे, यानी शेयर्स जो है इशू करेंगे तो बहुत सारे लोग इसे शेयर्स जो है खरीद लेंगे, तो यहाँ पर क्या है हमारा काम जो है वो आसानी से हो सकता है। ये सलाह भी जो है गुप्ता जी क्या है शाहजहां को देते हैं। फिर यहाँ पर शाहजहां इस बात को सुनते हैं, दरबारी छह भी वहां पर रहता है, वो भी यहाँ पर बातें करता है। तो यहाँ पर जो झुग्गी झोपड़ी वाले जो है केस को क्या है फाइल कर दिया था कोर्ट में, तो कोर्ट ने उनको स्टे ऑर्डर दिया था। इस बात को जो है गुप्ता जी शाहजहां से कहता है। शाहजहां इस बात से क्रोधित हो जाते हैं और क्या है झगड़ा और यह लड़ाई की बात करते हैं, तो वो कहते हैं कि बात जो है बिगड़ जाएगी, इसीलिए जो है सब्र से ही काम करेंगे और जो कारपोरेशन है उसे पब्लिक कंपनी बनाकर शेयर्स को बिकवाएंगे, ताजमहल के टेंडर के शेयर को बिकाएंगे। ये भी क्या है आइडिया जो है यहाँ पर क्या है गुप्ता जी शाहजहां को देते हैं। फिर दरबारी तीन कहता है कि हाँ पब्लिक जो कंपनी है उसे आमदनी कहाँ से आएगी और क्या है इसका प्रॉफिट कहाँ से आएगा। तब जो है गुप्ता जी कहते हैं उसके लिए भी मैंने सोच लिया है, पैसा कहाँ से आएगा, आमदनी कहाँ से होगी। इस तरह से दरबारी तीन पूछने के बाद यहाँ पर गुप्ता जी कहते हैं कि उसके लिए भी मैंने कुछ सोचा है। ऐसा करते हैं कि ताजमहल को एक टूरिस्ट स्पॉट की तरह से प्रोजेक्ट करते हैं, टूरिस्ट स्पॉट की तरह प्रोजेक्ट करते हैं। फिर प्रोस्पेक्टस में लिख देते हैं कि इससे करोड़ों की फॉरेन एक्सचेंज आएगी, फॉरेन एक्सचेंज जो है करोड़ों की आएगी, इस तरह से लिख देंगे। और बगल में एक यानी फाइव स्टार होटल भी बनवाएंगे, बगल में एक फाइव स्टार होटल भी बनवाएंगे। इस बात को क्या है वहां पर करते हैं। तब शाहजहां जो क्या है बताते हैं कि पंद्रह साल से मैं सब्र ही कर रहा हूं। अब जो है ये बात जब वो सुनते हैं कि ताजमहल को वो टूरिस्ट स्पॉट बनाएंगे और जो है फॉरेन एक्सचेंज करोड़ों की आएगी, ये बात भी वहां पर हो रही थी, तो बगल में एक फाइव स्टार होटल भी बनवाएंगे, ये बात जब सुनते हैं तो शाहजहां को अब क्या है बहुत ज्यादा क्रोध आ जाता है और बताते हैं कि वो खामोश, मेरी बेगम के मकबरे को तुम लोग एक, एक पिकनिक स्पॉट बनाना चाह रहे हो, खामोश हो जाओ। मेरी बेगम का जो मकबरा है उसे एक क्या है वो बताते हैं कि वो एक पिकनिक स्पॉट बनाना चाह रहे हो, कल को उसे एक अजायबा घर या चिड़ियाघर बना देंगे। अब क्या है, खामोश हो जाओ, क्या कह रहे हो, उनको क्रोध से वो चिल्ला उठते हैं शाहजहां, क्योंकि पंद्रह साल से ये क्या है कोशिश कर रहे थे ताजमहल को बनवाने की। अब जब वो फाइव स्टार बनाएंगे, ताजमहल को एक टूरिस्ट स्पॉट बनाएंगे, ये जो बात तो सुनकर उनको बहुत ज्यादा क्रोध आ जाता है और कहते हैं कि मेरी बेगम के मकबरे को आप क्या है यहाँ पर टूरिस्ट प्लेस बनाना चाहते हो। तो ये बात वो कहते कहते अब आज टूरिस्ट प्लेस बनाए हैं, कल क्या है चिड़ियाघर भी बना देंगे, और दूर हो जाओ मेरी नजरों से, हट जाओ यहाँ से, ये या खुदा मुमताज मुमताज कहाँ हो तुम, बेहोश हो जाते हैं। तो यहाँ पर या खुदा क्या है ये, मैं मैं अपनी बेगम के मकबरे को बनाना चाहता हूँ उसकी याद में, तो ये सब क्या हो रहा है, ये क्या है कहते कहते अपनी बेगम को पुकारते पुकारते शाहजहां जो है बेहोश हो जाते हैं। फिर गुप्ता जी, बुढ़ाओ बीमार पड़े हैं ना, देख लीजिएगा, ठीक होते ही बुलवा लेंगे और फिर शुरू हो जाएंगे ताजमहल ताजमहल करने। शाहजहां को गुप्ता जी कह रहे हैं कि अभी क्या है वो बीमार पड़े हैं, जब वो ठीक हो जाएंगे फिर से मुझे बुलवाएंगे और फिर क्या है ताजमहल ताजमहल कहना शुरू कर देंगे। भैया जी इस बार सुना है तबीयत ज्यादा ही खराब हो गई है, कहीं मर ना जाए, उसके मरने से पहले कॉन्ट्रैक्ट जरूर दिलवा दीजिए, नहीं तो सब डूब जाएगा। यहाँ पर क्या है, जब वो ठीक हो जाएंगे फिर से मुझे बुलाएंगे, फिर ताजमहल ताजमहल कहेंगे। इस तरह से जब गुप्ता जी कहते हैं तो भैया जी यहाँ पर कहते हैं कि इस बार वो बहुत बीमार हो गए हैं, कहीं मर ना जाए, उनके मरने से पहले जो है कॉन्ट्रैक्ट जो है मुझे दिलवा दीजिए। इस बात को भी क्या है भैया जी गुप्ता जी से करता है। फिर गुप्ता जी, हाँ मैं तो पूरी कोशिश कर रहा हूँ, चपरासी का प्रवेश, मैं पूरी कोशिश यहाँ पर कर रहा हूँ, इस तरह से क्या है गुप्ता जी कहते हैं। तभी चपरासी का वहां पर प्रवेश होता है। शाहजहां, ठीक हूँ गुप्ता साहब, ताजमहल के लिए जी रहा हूँ, बस यही एक अरमान है पूरा करने को, जब तक ताजमहल नहीं बनता मैं तो मर भी नहीं सकता। तो क्या है यहाँ पर गुप्ता जी को फिर बुलाया जाता है। फिर क्या है यहाँ पर गुप्ता जी और शाहजहां में दोनों में बातें हो रही है। शाहजहां कहते हैं कि अब मैं, जब गुप्ता जी पूछते हैं कि अब आप कैसे हैं, तो यहाँ पर वो कहते हैं कि मैं ठीक हूँ, गुप्ता साहब ताजमहल के लिए जी रहा हूँ। वो कहते हैं कि ताजमहल के लिए जी रहा हूँ, बस यही एक अरमान है पूरा करने को, ये एक ही अरमान मेरे मन में है जो कि उसे पूरा करने को। फिर जब तक ताजमहल नहीं बनता मैं तो मर भी नहीं सकता, जब तक ताजमहल नहीं बनता तब तक मैं मर भी नहीं सकता। इस तरह से शाहजहां जो है गुप्ता जी से कहते हैं। फिर भैया जी और गुप्ता जी में बातें होती है, क्योंकि जो ताजमहल संगे मरमर से बनाने का जो इनका एक प्लान था, अभी संगे मरमर का जो पत्थर है उसकी सप्लाई बंद हो गई थी, तो वहां पर जो संगे मरमर का पत्थर जहां से आ रहा था वहीं पर ताजमहल बनवाने की मांग वो कर रहे थे। तो यही एक समस्या उनके सामने खड़ी थी। इन दोनों में इस बात पर बातें होती रहती है। तभी जो है यहाँ पर एक चपरासी जो है आता है, साहब दरबार से आदमी आया है, संदेश लाया है कि बादशाह सलामत ने आपको याद किया। फिर बादशाह सलामत आपको याद कर रहे हैं, ये जो है क्या है दरबार से एक आदमी आया है, इस तरह से गुप्ता जी से चपरासी कहता, हाँ हाँ हो आई, हो आइए, हाँ हाँ हो आइए, देख आइए बादशाह सलामत कैसे हैं। गुप्ता जी का प्रस्थान प्रकाश कम होता है, प्रकाश पुनः होने पर शाहजहां के दरबार का दृश्य, गुप्ता जी का प्रवेश। तो यहाँ पर गुप्ता जी जो है क्या है, जो दरबारी उनको बुलाया था उस दरबारी की बुलाने पर वो जाने की बात करते हैं। तभी जो है वहां पर क्या है भैया जी कहते हैं कि जाइए होकर आइए, इस तरह की बात करते हैं। गुप्ता जी का वहां से प्रस्थान होता है। अभी क्या है दरबार का एक दृश्य है। शाहजहां आइए गुप्ता जी, गुप्ता जी खुदा आपको अच्छी सेहत दे, लंबी उम्र दे, आपका नाम रोशन हो, अब कैसे हैं हुजूर। तो यहाँ पर गुप्ता जी उनको कहते हैं कि आपकी उम्र लंबी हो, आप आप कैसे हैं, उनका हालचाल पूछते हैं। फिर शाहजहां, ठीक हूँ गुप्ता साहब, ताजमहल के लिए जी रहा हूँ, बस यही एक अरमा है पूरा करने को, जब तक ताजमहल नहीं बनता मैं तो मर भी नहीं सकता। फिर क्या है, ताजमहल जो है जब तक नहीं बनता मैं मर भी नहीं सकता, फिर से वो एक बात वो कहते हैं। दरबारी एक, परवरदिगार आपको सलामत रखे हुजूर, आपकी सभी तमन्नाएं पूरी होंगी। दरबारी दो, हाँ हुजूर, ताजमहल भी बनेगा। तो यहाँ पर दरबारी एक और दरबारी दो जो है क्या है उनके लिए प्रार्थना करते हैं कि परवरदिगार यानी खुदा आपको सलामत रखे और क्या है आपकी जो भी तमन्ना है वो पूरी हो। फिर दरबारी दो कहता है कि हाँ हुजूर, ताजमहल भी बनेगा। इस तरह की बात जो है दरबारी दो भी करता है। शाहजहां, मैं आपको क्या बयां करूं गुप्ता साहब, इस बीमारी के दौर में भी मैं तो बस ताजमहल के ही ख्वाब देखता रहा, सोचता रहा ताजमहल बनेगा तो कैसा होगा, कैसे सुकून मिलेगा मेरी मुमताज की रूह को, बस यही सब ख्वाब देखता रहा। फिर शाहजहां जो है गुप्ता से कहते हैं कि ताजमहल जब बनेगा तो कैसा बनेगा और उसे देखकर मेरी मुमताज की रूह को कैसे सुकून मिलेगा। इस बीमारी के दौर में भी मैंने ताजमहल के बारे में ही सोचा, उसी का ख्वाब जो है मैंने देखा। फिर इस तरह की बात जो है शाहजहां गुप्ता जी से करते हैं। फिर सुधीर, बुरी खबर है सर। गुप्ता जी, हाँ बोलो, क्या हो गया है? तो यहाँ पर जो है शाहजहां से मिलकर गुप्ता जी क्या है फिर चले जाते हैं। सुधीर और गुप्ता जी में बातें होती हैं। सुधीर जो है एक बुरी खबर लेकर आता है और कहता है कि क्या है, बुरी खबर है सर। तो गुप्ता जी, हाँ बोलो, क्या हो गया है? तो सुधीर, बड़ा गड़बड़ हो गया है सर, आज सुबह हसमुख भाई के घर पर रेड पड़ गई, काफी कैश निकला, साथ में सारे कागजात भी जब्त हो गए। हसमुख भाई को पुलिस ने पूछताछ के लिए गिरफ्तार कर लिया। तो क्या है, वो बताते हैं कि हसमुख भाई जो है गिरफ्तार हो गए, रेड पड़ गई है, उनको बहुत सारा पैसा उनसे मिला और क्या है हसमुख भाई को पुलिस ने पूछताछ के लिए गिरफ्तार भी कर लिया है, इस बात को करता है। तो गुप्ता जी, वो सब दारा शिकोह के दस्त खातों से जारी हुआ है, सारा अलॉटमेंट भी उसी के हाथों हुआ है। आखिर हम लोगों ने क्या किया है? सारे आदेश चेयरमैन दारा शिकोह या स्वयं बादशाह सलामत ने जारी करे। भाई हम लोग तो सरकारी नौकर हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट, शाहजहां के गुलाम, हमारा काम तो सिर्फ उनके आदेशों का पालन करना है, तो हम कैसे जिम्मेदार हो सकते हैं? हम किसी चीज के लिए जिम्मेदार नहीं है, समझे? तो यहाँ पर शेयर्स जो बिकाए थे, इसी का एक क्या है हंगामा वहां पर उठ जाता है। फिर जो है यहाँ पर गुप्ता जी कहते हैं कि वो सब दारा शिकोह के हस्ताक्षरों से यानी दस्तखतों से जारी हुआ है, यानी हस्ताक्षर से जारी हुआ है। सारा अलॉटमेंट जो है उन्हीं के हाथों से हुआ है। हम लोगों ने क्या किया है?
दारा शिकोहा या तो क्या है यहाँ पर शाहजहां के हुक्म से ही सब कुछ हुआ है। हम तो क्या है उनके क्या है यहाँ पर गवर्नमेंट सर्वेंट है, हम सरकारी सर्वेंट है और क्या है शाहजहां के गुलाम है। हम पर कोई भी आरोप नहीं क्या है लग सकता, ना ही हम पर कोई क्या है जिम्मेदारी है। ये सब कुछ उन्हीं से हुआ है, समझे। इस तरह का एक षड्यंत्र जो इन्होंने रचा था उसमें दारा शिकोह और जो है खुद बादशाह शाहजहां को फंसा देते हैं और ये दोनों इस तरह की बातें करने लगते हैं। सुधीर सर, रेड की खबर फैलते ही एक्सचेंज में हल्ला हो गया। टेंडर शेयर्स के डर से लोगों ने ताजमहल के शेयर्स अंधाधुंध बेचने शुरू कर दिए। फिर क्या था, अपने ताजमहल के शेयर्स के दाम बिल्कुल डूब गए। हजारों लोग बर्बाद हुए खड़े थे। घबराकर स्टॉक एक्सचेंज ने ट्रेडिंग ही बंद कर दी। यहाँ पर सुधीर कहता है कि सर रेड की खबर फैलते ही, जो रेड पड़ा था उसकी खबर फैलते ही जो है हल्ला मच गया, बहुत ज्यादा हंगामा मच गया और जो है यहाँ पर टेंडेंट शेयर के डर से लोगों ने ताजमहल के शेयर्स अंधाधुंध बेचना शुरू कर दिया है। यानी बहुत ही कम दामों में जो है उनके शेयर बेचना शुरू कर दिए हैं और बहुत सारे लोग बर्बाद होकर खड़े हैं और घबराकर स्टॉक एक्सचेंज ने ट्रेडिंग ही जो है बंद कर दी है। और यहाँ पर फिर वो कहता कि एक्सचेंज को आग लगाने की कोशिश चल रही है। एक्सचेंज को जो है आग लगाने की कोशिश जो है लोग करने लगे हैं, बहुत सारे लोग बर्बाद हो गए हैं। फिर एक्सचेंज को आग लगाने की कोशिश चल रही है, क्या है एक्सचेंज को ही आग लगाने की कोशिश चल रही थी। लोग कह रहे थे कि इसके बाद ताजमहल कॉरपोरेशन को चलकर जलाया जाएगा। फिर जो है कॉरपोरेशन को जलाने की बात भी वो क्या है यहाँ पर कर रहे थे। फिर शायद भीड़ यहाँ भी आए सर, अब क्या होगा, तो यहाँ पर भी भीड़ वो क्या है आ जाएगी, अब क्या होगा सर, इस तरह की बात जो है यहाँ पर सुधीर करता है। तो शाहजहां आपको कुछ पता तो चला होगा, कुछ सुना तो होगा, क्या हो रहा है चारों। फिर इस तरह की बात करते हुए इन दोनों में बातें होती है। फिर शाहजहां गुप्ता जी को बुलाते हैं, गुप्ता जी शाहजहां से मिलने के लिए जाता है। तो यहाँ पर शाहजहां कहते हैं कि आपको कुछ तो पता चला होगा, कुछ सुना तो होगा, क्या हो रहा है चारों ओर, क्या हो रहा है तुम्हें पता तो होगा। गुप्ता जी, जी हुजूर, कुछ कान में भनक तो पड़ी है, कुछ बात तो सुनने में आई है। इस तरह से गुप्ता जी शाहजहां से कहता है। शाहजहां, बस कान में भनक पड़ी पर जो जू नहीं रहेंगी।
कहें कान में भनक पड़ी पर जू नहीं रहेंगी। अरे गुप्ता जी, आपने मुझे ये किस बवाल में ला पटका, बताइए। बेगम मुमताज के मकबरे की बुनियाद भी नहीं पड़ी पर मेरी खबर जरूर खुद गई, क्यों बताइए आखिर आप करना क्या चाहते हैं गुप्ता जी? तो यहाँ पर शाहजहां गुप्ता के ऊपर गुस्सा करते हुए कहते हैं कि बेगम का जो मकबरा है ताजमहल अभी की उसकी बुनियाद, उसका बेसमेंट ही नहीं शुरू हुआ, क्या है आप क्या है मेरी खबर जो है यहाँ पर खड़ी हो गई। क्योंकि गुप्ता जी ने सारा आइडिया यहाँ पर क्या है शाहजहां को दिया था। हर एक बात गुप्ता जी से ही हो रही थी, लेकिन उस पर हस्ताक्षर जो है इनके बेटे और इनके पड़ रहे थे, सिर्फ इन्होंने अप्रूवल किया था और सारा आइडिया जो है वो गुप्ता जी ही क्या है षड्यंत्र जो है वो रच रहे थे। तो इसीलिए क्या है शाहजहां गुप्ता जी पर बहुत ज्यादा क्रोधित होकर इस बात को करते हैं। फिर क्या बताइए आखिर आप करना क्या चाहते हैं? गुप्ता जी हुजूर मैं तो बस आपकी खिदमत करना चाहता हूँ। फिर गुप्ता जी कहते हैं कि मैं तो सिर्फ आपकी खिदमत करना चाहता हूँ और कुछ नहीं। तो शाहजहां कहते हैं अच्छा तो ये हो रही है खिदमत, ये खिदमत हो रही है, दारा शिकोह को फंसवा दिया, मेरा नाम भी साथ डूब गया, ऐसी खिदमत को खुदा गारत करे, ऐसी खिदमत जो आप कर रहे हैं इसको क्या है खुदा गारत करे, इन्हीं भगवान इसको जो है जो ऐसा एक आप मेरे लिए खिदमत कर रहे हैं इसके लिए खुदा जो है गारत करे का मतलब है कि भगवान इसको नष्ट करे। ऐसी खिदमत आप कर रहे हैं, मेरे बेटे को फंसवा दिया दारा शिकोह को और मेरा नाम भी डुबो दिया, ऐसी खिदमत आप कर रहे हैं क्या? इस तरह का प्रश्न जो है यहाँ पर शाहजहां जो है गुप्ता जी से करते हैं। गुप्ता जी जहां पना की शोहरत में चार चांद लगे, देखिए हुजूर देखिए आपका क्या है ख्वाब पूरा हुआ, देखिए हुजूर ताजमहल का टेंडर नोटिस आज जारी हो गया है, जरा गौर फरमाइए हुजूर ताजमहल का टेंडर नोटिस। शाहजहां के और पास आकर देखिए हुजूर देखिए ना ताजमहल का टेंडर हुजूर शाहजहां को छूता है, शाहजहां वहीं लुढ़क जाते हैं, अरे भगवान ये क्या हो गया, ये तो लगता है। तो यहाँ पर क्या है ये बात करने के बाद फिर गुप्ता जी वहां से चले जाते हैं। फिर कुछ समय बाद गुप्ता जी जो है शाहजहां से मिलने के लिए आते हैं। तो ऐसी खिदमत आप कर रहे हैं, ऐसी क्रोध करके जब वो भेजते हैं यानी क्रोध करते हैं तो कुछ दिनों के बाद फिर से क्या है शाहजहां से मिलने के लिए गुप्ता जी आते हैं, क्योंकि अब ताजमहल का टेंडर जो है वो निकल गया था, पास हो गया था, तो उसकी खुशखबरी देने के लिए यहाँ पर आते हैं। उस वक्त जो है शाहजहां बहुत बीमार थे तो उनसे मिलने के लिए आते हैं। बहुत खुशी से कहते हैं कि जहां पनाह की शोहरत में चार चांद लगे, इस तरह से वो कहते हुए आते हैं, देखिए हुजूर देखिए आपका ख्वाब पूरा हुआ, देखिए हुजूर आपका ख्वाब पूरा हुआ। फिर वो बताते हैं कि देखिए हुजूर ताजमहल का टेंडर नोटिस ताजमहल का जो टेंडर बन क्या नोटिस जो है वो पास हो गया, आज जारी हो गया। वो क्या है, आज जारी हो गया है। जरा गौर फरमाइए हुजूर, ताजमहल का टेंडर नोटिस शाहजहां के और पास आकर देखिए हुजूर, जब शाहजहां को छूते हैं तो शाहजहां लुढ़क पड़ते हैं, इसका मतलब है उनका देहांत हो जाता है। अभी शाहजहां का देहांत हो गया, यहाँ पर क्या है, ताजमहल के टेंडर का नोटिस जो है जारी हो, लेकिन शाहजहां इस दुनिया में नहीं है। तो क्या है यहाँ पर इस दृश्य को यहाँ पर वो क्या है नाटककार ने दर्शाया। फिर भैया जी अब टेंडर का क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए ताजमहल का टेंडर नोटिस जब जारी होता है तो शाहजहां की मृत्यु हो जाती है। इतने साल बाद, इतने सालों तक सब्र किया, इतने सारे लोग जो है शाहजहां को लूटने लगे और भैया जी और तो गुप्ता जी और सुधीर ने तो इनको क्या है कितना सारा लूटा और अपने बहुत सारी इन्हीं के पैसों से बहुत सारी चीजों को इन्होंने बनाया, फाइव स्टार होटल बनाया, अपनी बेटियों की शादी की, बहुत सारा पैसा शाहजहां हड़पा। जब ताजमहल का नोटिस जो है जारी होता है तभी क्या है शाहजहां का देहांत हो जाता है। तो अभी गुप्ता जी और भैया जी में बातें होती हैं। भैया जी अब टेंडर का क्या होगा? सुधीर और इस फाइल का क्या करे सर? गुप्ता जी रखे रहो, कभी फिर काम आएगी। सुधीर अब क्या काम आएगी सर? गुप्ता जी सुधीर मैं तुमको एक बात बताता हूं, सुन लो, वक्त गया बात गई पर हम नहीं जाएंगे। फिर कोई ताज का ख्वाब देखेगा तब हम बुलाए जाएंगे, तब ये फाइल फिर काम आएगी, समझ गए? चलो अब यहाँ से चलते हैं। तो यहाँ पर जो है बताता है कि यहाँ पर गुप्ता जी कहते हैं कि ठीक है, अभी इस फाइल का क्या होगा, इस ताजमहल का जो टेंडर नोटिस है इसका क्या होगा, क्योंकि यहाँ पर शाहजहां अब इस दुनिया में नहीं थे जो कि ताजमहल बनवाए। तो यहाँ पर गुप्ता जी कहते हैं कि इस फाइल को भी संभाल कर रखो, क्या है कोई और इस ख्वाब जो देखेगा फिर हमें बुलाएंगे, उस वक्त ये काम आ जाएगा। इस तरह से तीनों में बात होती है, ये तीनों वहां से प्रस्थान करते हैं, यानी वहां से चले जाते हैं। समवेत स्वर में तो देख लिया, अरे देख लिया तो देख लिया, लोगों तुमने ताजमहल का हाल लगा दिया एक टेंडर में ही, पूरे 25 साल ताजमहल का टेंडर भैया, ताजमहल का टेंडर, ताजमहल का टेंडर भैया, ताजमहल का टेंडर। तो यहाँ पर जो है फिर नर्तकियों की स्वर वहां पर गूंजने लगती है। एक टेंडर पास करवाने में 25 साल बीत गए। इसमें करप्शन, इतने लोगों ने क्या है यहाँ पर जो है भ्रष्टाचार किया और शाहजहां को लूटा, फिर भी उनके जीते जी टेंडर जो है पास नहीं हो सका। तो यहाँ पर जो है स्वर जो है गूंजने लगता है और 25 साल हो गए हैं, टेंडर जो है अभी पास हुआ, लेकिन क्या है शाहजहां इस दुनिया में नहीं है। तो ताजमहल भैया, ताजमहल का टेंडर भैया, इस तरह की आवाजें गूंजने लगती है क्या है मंच पर, और क्या है पर्दा गिरता है। तो यहाँ पर इस नाटक से हमें आज के आधुनिक काल में किस तरह से लोग जो है भोले भाले इंसानों को अपनी जाल में फंसाकर क्या है एक ही काम को उनके काम करने के लिए, उनका एक ख्वाब पूरा करने के लिए किस तरह से लूटते हैं और किस तरह से क्या है करप्शन का जाल जो है इस आधुनिक काल में फैला हुआ है, सभी किस तरह से स्वार्थी होते हैं, इन लोगों पर दर्शाया हुआ आज के आधुनिक काल में किस तरह के लोग रहते हैं, उनकी मानसिक स्थिति किस प्रकार रहती है, इसको बताने के लिए नाटककार ने बहुत अच्छी तरह से ताजमहल के टेंडर को लिखा है। तो ताजमहल का टेंडर जो आपके लिए नाटक था सिर्फ इतना ही था। धन्यवाद।